Hey, hello everyone and I welcome you all to the IIT JEE Rankplus. क्या आप सोचते हैं कि फिजिक्स में क्वेश्चन को कैसे जल्दी सॉल्व करा जाए? तो ये वीडियो आपके लिए है। मेरा नाम है मनोज कुमार और मैं फिजिक्स पढ़ाते हुए मुझे 10 साल हो गए और मैंने बच्चों की बहुत सिग्निफिकेंट इंप्रूवमेंट करवाई है और ये टेक्निक रियली में काम करती है, इसलिए मैं आपके लिए लेके आया हूं। चलिए पहली चीज पहले बात करते हैं कि सबसे पहली चीज कि अगर आपको कॉन्सेप्ट नहीं पता है या फिर आपको फॉर्मूले नहीं पता है तो ये जो टेक्निक मैं बताऊंगा ये किसी काम की नहीं है। आपको कॉन्सेप्ट और फॉर्मूलाज पता होने चाहिए। ये उन लोगों की हेल्प के लिए है जिन लोगों को क्वेश्चन तो सॉल्व हो जाएगा अगर वो कोशिश करेंगे, बस टाइम उनको क्या करना है, कम करना है, ठीक है, उनके लिए वीडियो है। तो सबसे पहली चीज आप जो है फ्रैक्शनल वैल्यूज को याद करके रखिए। वन बाय टू जैसे पॉइंट फाइव होता है, one by three point three three होता है, वन बाय फाइव जो होता है वो पॉइंट टू होता है, वन बाय टेन की अगर हम बात करें तो पॉइंट वन होता है। इस तरीके से आप वैल्यूज को याद करके रखिए। एटलीस्ट वन बाय ट्वेंटी तक तो वैल्यू याद करके रखिए, फ्रैक्शनल वैल्यूज आपको बहुत फायदा होगा। इवन वन अपॉन रूट टू जो होता है point seven zero seven, one by pi हमारे पास जो होता है पॉइंट थ्री टू आप यूज कर सकते हैं। तो मल्टीपल टाइम्स आप इन वैल्यूज को देखेंगे, बार बार ये हमारे पास आएगी और कुछ बार हमें अप्रोक्सीमेशंस भी लेनी पड़ती है। फिर अगर मैं बात करूं कुछ स्क्वायर्स और स्क्वायर रूट्स भी आपको याद होने चाहिए, दस बीस तक भी कम से कम याद कर लेंगे तो बहुत है, ठीक है। चलिए सेकंड चीज की अगर हम बात करें तो कई बार क्या होता है, बच्चे को मैंने देखा है कि रेंडमली सॉल्व कर रहा होता है क्वेश्चन। रेंडमली मतलब रेंडमली कुछ भी, उसको कुछ दिख गया कि भाई यहां से सॉल्व कर लेगा, कुछ दिख गया वहां से सॉल्व कर लेगा। ऐसे नहीं होता क्वेश्चन सॉल्व। आपके दिमाग में एक पहले से पैटर्न सेट होना चाहिए कि आप क्वेश्चन को अप्रोच किस तरीके से करेंगे, एंड अप्रोच के लिए आपके पास एक स्टेप होना चाहिए। I always tell my student कि आप पिक्चर को ना देखिए, पिक्सल्स को देखिए, छोटे छोटे पार्ट्स से जोड़ के आप पूरी की पूरी पिक्चर फिल्म बना सकते हैं। तो सबसे पहला काम आपको पता है क्या करना होता है, जब भी क्वेश्चन पढ़ रहे हैं तो जो जो वेरिएबल्स जो बचपन में सिखाया जाता था कि भाई गिवन डेटा आपके पास क्या है वो निकालिए। गिवन डेटा के बाद देखिए कि अननोन क्या है आपके पास और इन दोनों से क्या रिलेशन आपके पास बन रहा है, उससे फॉर्मूला ढूंढिए कि कैसे इनको हम रिलेट कर सकते हैं। या तो डायरेक्टली फॉर्मूला मिल सकता है, या दो स्टेप में मिल जाता है, तीन स्टेप में मिल जाता है, चार स्टेप वाले फॉर्मूला आते नहीं है, इतना डिराइव नहीं करवाएंगे। या तो आपकी नॉलेज कम है, प्रिपरेशन कम है, तभी आप ये चार पांच स्टेप लग रहे हैं, ठीक है। अदरवाइज फॉर्मूला आपको इंस्टेंटली याद आ जाना चाहिए, ठीक है, इतना टफ क्वेश्चन नहीं आता है। इसके बाद अगर हम बात करें, फिर उसके बाद कैलकुलेशन करनी है। कैलकुलेशन को कैसे इंप्रूव करते हैं उसकी भी हम बात करेंगे कि कैसे कैसे कैलकुलेशंस को आप इंप्रूव कर सकते हैं। बट ये एक तरीका है कि कैसे आप स्टार्ट कर सकते हैं और सीरीज में कैसे सोच सकते हैं। फिर अगर मैं बात करूं प्रॉब्लम सॉल्विंग टेक्निक की, कैसे आप प्रॉब्लम सॉल्विंग टेक्निक को इंप्रूव कर सकते हैं, तो पहली चीज जैसा मैंने आपको बताया कि आपको क्वेश्चन को पहले छोटे छोटे पार्ट्स में ब्रेक करना पड़ेगा, तभी जाके आप क्वेश्चन को क्या है सॉल्व कर सकते हैं। आप अगर क्वेश्चन को पूरे का पूरा बड़ा पिक्चर लेके चलेंगे तो आपको लगेगा यार ये क्या कयामत सी आ गई, इसके बाद तो क्वेश्चन आगे सॉल्व ही नहीं हो रहा है। तो ऐसा आपको बिल्कुल नहीं सोचना है, क्वेश्चन को डिफरेंट डिफरेंट ब्रेक, छोटे छोटे पार्ट्स में ब्रेक करना है। डायमेंशनली एनालिसिस करके भी आप साथ के साथ देख सकते हैं, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि ऑप्शंस में सिर्फ वेरिएबल्स ही वेरिएबल्स आपको दिख रहे हैं, और जब वेरिएबल्स ही वेरिएबल्स आपको दिखेंगे तो क्वेश्चंस में आप इक्वेशन अगर डायमेंशन चेक कर लेंगे तब भी आपका काम हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं अप्रोक्सीमेशन का बहुत ज्यादा यूज कर सकते हैं। मैं स्पेशली जब ऑप्शंस वाले क्वेश्चंस रहते हैं, अप्रोक्सीमेशन का बहुत ज़्यादा यूज़ करता हूँ और मेरे स्टूडेंट्स भी बहुत अप्रोक्सीमेशन का यूज़ करते हैं कि सर ये आंसर तो हो नहीं सकता, बहुत आगे चला गया, ये आंसर नहीं हो सकता, ये आंसर नहीं हो सकता, बिकॉज आप देखेंगे ऑप्शंस में बहुत ज़्यादा डिफरेंस रहता है, तो ये अप्रोक्सीमेशन यूज़ कर सकते हैं। बट अगर आपके पास आंसर्स में ना ज़्यादा गैप नहीं है तो आप इस अप्रोक्सीमेशन का यूज मत करना, पहले बता रहा हूं, गलत हो जाएगा नहीं तो। शॉर्टकट फॉर्मुलाज को लर्न करिए, बिकॉज शॉर्टकट्स आपको काफी ज्यादा हेल्प करते हैं और इनकी कंडीशंस होती है शॉर्टकट्स की। ऐसा नहीं है कि किसी भी चीज को आप कभी भी यूज कर सकते हैं, तो जो कंडीशंस रहती है उनको भी देखिए कि कौन सी कंडीशन पे क्या काम हो रहा है, वो आपको देखना पड़ेगा, ठीक है। तो ये कुछ टेक्निक्स हैं। अब ये प्रॉब्लम सॉल्विंग टेक्निक्स, यानी कि प्रॉब्लम आपको दिखती है, कई बार आपका दिमाग ही नहीं चलता कि यार अप्रोच कैसे करना है, तो वो चीज अगर आप इंप्रूव करना चाहते हैं, if you really want to improve your problem solving, solving skills, you can use these methods. पहली चीज सुडोकू खेलना स्टार्ट कर दीजिए, मीडियम या इजी लेवल अगर आपको बिल्कुल नहीं आता तो इजी लेवल से स्टार्ट करिए, मीडियम पे जाइए, हार्ड पे जाइए, पजल्स को सॉल्व करिए। डिफरेंट टाइप्स ऑफ पजल्स रहती हैं, हर तरीके की पजल्स को देखिए, पहले कुछ नंबर्स की पजल्स को देखिए, नंबर्स की नहीं देखते तो कोई सीटिंग अरेंजमेंट देख लीजिए, बहुत तरह की पजल्स होती हैं, ठीक है। Try to solve puzzles. And मैं आपको बता दूं, इंजीनियर्स जो होते हैं पजल सॉल्व करते हैं। इवन जब आप इंटरव्यू में बैठेंगे तो भी आपसे पजल्स पूछते हैं, तो ये आदत आपके अंदर अभी से होनी चाहिए। रीजनिंग क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। इसके अलावा कहूं तो सिंपल कैलकुलेशन जो है उसको माइंड में आप सॉल्व कर सकते हैं, बिकॉज ये कैलकुलेशन सिंपल आपका टाइम बहुत बचाएगी। एक बच्चा रहता है कि हर चीज को पेपर पे लिखता है, क्योंकि उसको जब आप स्क्रीन से देख के जब उसको दोबारा से पेपर पे लिखेंगे तो वो टाइम भी खर्च होता है। ऐसा नहीं है कि पेपर वहीं पर है उसमें से आपने वहीं से काम कर लिया, क्योंकि अब आपका जो पेपर होता है वो कंप्यूटर बेस्ड होता है, तो आपको आदत होनी चाहिए कि स्क्रीन पे देखो और स्क्रीन पे वहीं से वहीं सॉल्व कर दिया। वो आदत धीरे धीरे बनाई जाती है। चलिए अब आगे आते हैं। जब ये काम आप करेंगे आपको अपने आप सिग्निफिकेंट चेंजेस दिखने लग जाएंगे। एंड फाइनली मैं आपको ये कहना चाहता हूं कि अल्टीमेटली जब हम एमसीक्यू सॉल्व करते हैं हमें आंसर ढूंढने से मतलब है। And if I I am talking about कि आंसर ढूंढना है यानी कि हमें पूरे के पूरे क्वेश्चन को सॉल्व नहीं करना है, तो आप बहुत सारी चीजों का फायदा उठा सकते हैं। पहली चीज उसमें है कि यूनिट डिजिट देखिए, ऑप्शंस में जितने यूनिट डिजिट रहेंगे अगर सब अलग-अलग आपके पास हैं तो आपको आंसर्स पता लग जाना चाहिए कि लास्ट में आंसर मल्टीप्लाई करने के बाद क्या आ रहा है, उसकी यूनिट डिजिट चेक कर लीजिए। डायमेंशन चेक कर सकते हैं, डायमेंशनली अगर कोई इनकरेक्ट है तो वो इनकरेक्ट है, डायमेंशनली अगर कोई करेक्ट आ रही है तो वो करेक्ट हो गई। टर्म्स, फॉर्मूले की टर्म्स में सोचिए। कई बार बच्चा रैंडमली कुछ भी सोच रहा होता है, रैंडमली कुछ भी सोचेंगे आंसर गलत आएगा। So you have to think in terms of formula, you have to think in terms of syllabus. आपको अपने आप को कंस्ट्रेंट करके रखना है कि कहीं भी हवाबाजी नहीं करनी कि ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, ये तो मुझे लगता है ऐसा होता है, ये तो मैं देखता ही हूं ऐसा होता है। जहां आपको लगेगा ना कि ऐसा हो रहा है, पहली बात तो एक या दो साल में आपको लग नहीं सकता बहुत, नहीं तो आपको ये जो लगने वाली जो फीलिंग आती है ये बहुत लेट आती है। पर होता क्या है कि बच्चा सोचता है कि नहीं ऐसा होता है, ऐसा लगता है, वो नहीं लगने वाली फीलिंग आएगी आपको। आप मान के चलिए वो लगने वाली फीलिंग के लिए बहुत टाइम लगता है। इवन हमें इतने दस साल हो गए पढ़ाते हुए, हमें भी वो लगने वाली फीलिंग आ जाती है, बट फिर भी हम उसको पूरा सॉल्व करके दिखाते हैं, क्योंकि आपको वो करना ही पड़ेगा, ठीक है। बिल्कुल लॉजिकली जो रहते हैं उसको तो आप मार सकते हैं कि हमारे पास ये बिल्कुल लॉजिकली आ रहा है, बट सॉल्व कर लेंगे तो ज्यादा बेटर है। फिर मैं बात करूं तो ये जो चीजें मैंने आपको बताई है ये आप प्रैक्टिस में लेके आएंगे तभी यूज कर पाएंगे, सुनने से कुछ नहीं होता। ये ऐसा है कि आप करेंगे तभी आपको पता लगेगा, नहीं तो सुनने से ये चीजें इंप्रूव नहीं होंगी, मैं इसको कह देता हूं, ठीक है। चलिए अब मुझे बस यही चीज आपको बतानी थी इस वीडियो में। आ, ये वीडियो में जो मैंने आपको टेक्निक बताई है इसको आप यूज करके देखिए। अगर अब तक आपने हमारे टेलीग्राम को नहीं ज्वाइन किया तो उस टेलीग्राम को ज्वाइन और कर लेना। और इस यूट्यूब चैनल पर मैं आपके लिए क्रैश कोर्स लेके आ रहा हूं, अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दो। एंड फिर मिलेंगे बाद में, टिल देन बाय बाय।